तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि 12th class पास करने के बाद Doctor Kaise Bana जाता है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि जिसमें कई स्टूडेंट्स का दोस्तों डाउट होता है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद Doctor Kaise Bane. दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास पास कर ली है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई स्टूडेंट्स का दोस्तों डाउट होता है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर Doctor Kaise Bana जाता है। तो आपको मैं बताना चाहता हूं कि अगर आपने 12th की क्लास पास कर ली है तो आपको एमबीबीएस के कोर्स के लिए अप्लाई करना होगा। अब एमबीबीएस के कोर्स की भी एलिजिबिलिटी है कि आपको जो 12th की क्लास है दोस्तों वो आपको मेडिकल के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी होगी। अब मेडिकल के सब्जेक्ट वह होते हैं जिनमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के जो सब्जेक्ट होते हैं जो आप 12th की क्लास में पढ़ते हो, तो इसे हम शॉर्ट फॉर्म में पीसीबी सब्जेक्ट भी कहते हैं। अब जिन स्टूडेंट्स ने आर्ट्स या कॉमर्स के साथ अपनी 12th की क्लास को पास किया है वह एमबीबीएस के कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। तो अगर आपने 12th की क्लास पीसीबी के सब्जेक्टों के साथ पास की है तभी आप एमबीबीएस के कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। अगर आपने पीसीएम के सब्जेक्टों के साथ 12th की क्लास को पास किया है तभी भी आपके लिए मुश्किल हो सकती है। तो बायोलॉजी का जो सब्जेक्ट है वो कंपलसरी आपको पढ़ना ही पड़ेगा अगर आपको किसी मेडिकल की फील्ड में जॉब करनी है। तो अगर आपने 12th की क्लास पीसीबी के सब्जेक्टों के साथ पास कर ली है तो दोस्तों आपको एमबीबीएस के कोर्स के लिए अप्लाई करना होगा। तो एमबीबीएस के कोर्स को अगर आपको अप्लाई करना है किसी भी कॉलेज में तो इसके लिए दोस्तों आपको एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करना होगा। तो जो नीट का एंट्रेंस एग्जाम होता है उसे आपको क्लियर करना होगा। और अगर आप नीट का एंट्रेंस एग्जाम क्लियर कर लेते हो आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। तो विदाउट नीट एग्ज़ाम आप कॉलेज में एडमिशन नहीं ले सकते। तो एमबीबीएस का कोर्स करने के लिए आपको नीट का जो एग्ज़ाम है वो आपको क्लियर करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों, मैंने आपसे इस वीडियो में आपसे मैंने डिस्कस किया है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद ऐसा कौन सा कोर्स करना चाहिए जिसके ज़रिए कि आप डॉक्टर बन सकते हैं। तो मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा अब क्लियर हो चुका होगा। लेकिन आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।